Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Design. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग blouse से blouse की नाप लेके blouse ki cutting करना सीखने वाले हैं और ये हमारा बॉर्डर वाला blouse है जिसकी हम कटिंग करने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे नाप ले लेंगे। तो देखो यहाँ पे हमको अपनी लंबाई लेनी है, तो लंबाई देखना है हमारी कितनी है। तो यहाँ पे आप लिखते चलिए या फिर आप तुरंत यहाँ पे नाप लेते चलिए। तो देखो ये है हमारा blouse तेरह इंच का, तो तेरह इंच का हमको blouse तैयार रखना है, ठीक है। अब इसकी बात आती है चेस्ट की बात, तो हम यहाँ पे इस तरह से नाप लेंगे और ये है हमारा सोलह इंच सीना, ठीक है। तो बत्तीस इंच का ये सीना हुआ हमारा। तो देखिए इस तरह से ये हमारी कमर है साढ़े तेरह इंच की, यानी कि सत्ताईस इंच की। तो सत्ताईस इंच की हमारी कमर हो गई और बत्तीस इंच का हमारा सीना हो गया और blouse की लंबाई हो गई हमारी तेरह इंच की। तो चलिए अभी हम कटिंग करते हैं, बाकी की चीज़ें हम लोग कटिंग करते समय यहाँ पे नाप लेते जाएंगे और आपको बताते जाएंगे। तो ये है हमारा blouse जिसकी हमको कटिंग करनी है। तो इसको पहले पूरा ओपन कर लेना है कपड़े को। तो देखो इस तरह से ये हमने इसको ओपन करके डबल फोल्ड में रखा हुआ है। तो उल्टा साइड हमारा ऊपर की तरफ रहेगा और सीधा साइड नीचे की तरफ। इस तरह से हमने अपने पूरे कपड़े को रखा। अब रखने के बाद यहाँ पे हम बैक पार्ट, ये ऊपर की साइड जो है हमारा ये बैक पार्ट है और नीचे की तरफ है जो वो हमारा फ्रंट पार्ट होगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे अपनी लेंथ लेंगे। तो जितनी भी हमारे blouse की लेंथ है तेरह इंच तैयार रखना है, तो उसमें से हम डेढ़ इंच बैक पार्ट में प्लस करके लेंगे। अब कब हम डेढ़ इंच प्लस करके लेंगे, जब हमें नीचे से भी फोल्ड करना होगा इसी कपड़े का। जैसे कि ये बॉर्डर वाला blouse है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अगर हमको पूरा बॉर्डर रखना है तो नीचे की साइड अलग से पट्टी लेके यहाँ पे नीचे की साइड से फोल्ड कर देंगे। लेकिन मुझे यहाँ पे बॉर्डर ज़्यादा नहीं रखना है, इतना ही रखना है। तो इतना हमारा आ जाएगा एक इंच का। तो इतना एक इंच का हमें बॉर्डर रखना है, पूरा बॉर्डर नहीं रखना है। तो इसलिए मैं क्या करूँगी, यहाँ पे डेढ़ इंच प्लस करके लूँगी। लेकिन अगर आपको यहाँ पे blouse की लेंथ में ये पूरा रखना है बॉर्डर और सिर्फ इतना हटाना है जितना हमारा ब्लैक वाला कपड़ा है, तो आप यहाँ पे क्या करिएगा, सिर्फ हाफ इंच प्लस करिएगा। तो हाफ इंच आप प्लस करोगे तो इधर से बस इत, इतना छोड़ के हाफ इंच प्लस करिएगा, तो शोल्डर में हमारा सिलाई में चला जाएगा और इधर जो फोल्ड होगा तो हम अलग से पट्टी लगा लेंगे, ठीक है। तो ये रही हमारी लेंथ की बात। तो अब मैं यहाँ पे देख लेती हूँ, मुझे लेना है यहाँ पे तेरह इंच blouse रखना है, तो यहाँ पे हम साढ़े चौदह इंच की लेंथ लेंगे। तो ये हमारी बैक पार्ट की लेंथ निकल आई है। अब जो हमने बैक पार्ट की लेंथ ली है उससे हम एक इंच प्लस करके लेंगे फ्रंट पार्ट को। तो इसको अच्छे से पूरा बराबर से रखना है। इसको इस तरह से रखने के बाद एक इंच हम यहाँ पे आगे की साइड बढ़ा लेंगे और बस यहाँ पे पूरे में ऐसे बढ़ा लेंगे।
तो इस तरह से ये हमने यहाँ पे लाइन खींच ली है। अब यहाँ से हम कटिंग कर लेंगे इसकी। तो ये जो हमारा बॉर्डर निकलेगा ना, तो यहाँ से हमारी स्लीव्स आ जाएगी। तो बस इसको हम कट कर लेते हैं। तो देखिए ये हमने इसको कट कर लिया है। ये हमारा आगे की साइड स्लीव्स में लग जाएगा जाके, तो इसको हम साइड में रखते हैं। अब जो हमने यहाँ पे लेंथ निकाला है इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से बराबर से इसको फोल्ड करके रखना है। तो देखो इस तरह से ये हमने इसको फोल्ड कर दिया। तो ये हमारे चार परत में कपड़ा हो गया है, दो इधर और दो इधर। और जो बैक पार्ट था वो हमारा अंदर की साइड चला गया है, जो फ्रंट पार्ट है वो ऊपर की तरफ है, ठीक है। अब जो कपड़े का बंद भाग है इसको हम अपनी साइड को रख लेंगे और खुले भाग को इधर साइड को रख देंगे। अब ऐसे रखने के बाद हमारी लेंथ तो निकल चुकी है। अब हम गले के लिए निशान लगाएंगे। तो गले के लिए यहाँ पे हम ढाई इंच पर निशान लगाते हैं, लेकिन अगर किसी पतली लेडीज़ का आप बना रहे हो, जैसे बहुत ज़्यादा पतली है, तब आप क्या करोगे, यहाँ पे दो इंच लगाइएगा। इससे क्या होगा कि हमारा गला उतरेगा नहीं, शोल्डर उतरेगा नहीं। अगर आप पतली लेडीज़ के लिए भी ढाई इंच पर कट कर लोगे गला तो फिर उनका शोल्डर उतरने लगता है। इसलिए हम गला यहाँ पे दो इंच पर कट करेंगे। तो इस तरह से ये हमने दो इंच पर निशान लगाया। अब हम इसी निशान से नीचे की ओर लेंथ लेंगे गले की। तो देखो हमने अभी blouse में लेंथ नहीं लिया था कि कितनी हमको रखना है गला। तो बस अब हम क्या करेंगे, इसको बराबर से ऐसे रखेंगे। रखने के बाद यहाँ से अपना इंची टेप रखेंगे और ऐसे नापेंगे। तो ये हमारा है गला साढ़े पाँच इंच का। तो जितना भी गला है उसमें से हमें हाफ इंच प्लस करके लेना है। तो ये साढ़े पाँच इंच है, तो हम यहाँ पे छः इंच की लेंथ ले लेंगे। तो ये तैयार हमारा साढ़े पाँच इंच पर हो जाएगा। ऐसे एक लाइन खींच लेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पे लेंथ ले ली है। लेंथ लेने के बाद इधर साइड को एक लाइन खींच देंगे। तो ये हमारा एक बॉक्स बन गया है। अब हम यहाँ पे हाफ इंच पर निशान लगाएंगे और ऐसे गोलाई कर देंगे अपने गले पर। अब इतना करने के बाद शोल्डर लेंगे। तो कपड़े के बंद भाग से हम शोल्डर पाँच इंच पर ही लेंगे। देखो पतली लेडीज है तो यहाँ पे हम जैसे शोल्डर ऐसे लेते थे, ये हम कट करते थे ढाई इंच पर और यहाँ पे शोल्डर लेते थे पाँच इंच पर। तो यहाँ पे भी हमें पाँच इंच पर ही लेना है। ये नहीं है कि हमने गला कम किया है तो शोल्डर कम करेंगे, शोल्डर हमारा उतना ही रहेगा पाँच इंच पर। अब हम यहाँ से नीचे की साइड को निशान लगाएंगे। तो ये निशान हम साढ़े छः इंच पर लगाएंगे। शोल्डर जो आर्म होल है हमारा, शोल्डर से नीचे की तरफ आर्म होल होता है, तो ये हमारा आर्म होल है। आर्म होल हम साढ़े छः इंच पर लेंगे बत्तीस इंच के साइज पर। अब हम इधर साइड को एक लाइन खींच देंगे। तो ये हमने एक बॉक्स बना लिया है। अब हम यहाँ पे गहराई करेंगे तो दो इंच पर हम इस तरह से एक लाइन ड्रॉ करेंगे और हाफ इंच ऐसे करेंगे। बस यहाँ पे हमें गोलाई कर लेनी है और हाफ इंच वाला अंदर की साइड डाउन कर देना है।
तो देखिए इस तरह से ये हमने यहाँ पे अपनी गोलाई कर ली है आर्म होल पर भी। इसके बाद अब हम अपने यहाँ पे सीने का नाप लेंगे। तो सीना हमारा कितना था, बत्तीस इंच था। तो बत्तीस इंच का हम हाफ करेंगे तो वो सोलह इंच आएगा। सोलह इंच का हम हाफ करेंगे तो आठ इंच आएगा। यानी कि यहाँ पे हमें पूरे सीने पे चार से डिवाइड कर लेना है और जितना भी आएगा यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे, यानी कि हमें चौथा भाग निकालना है सीने का। तो ये हमने आठ इंच पर निशान लगाया। इसके बाद दो इंच हमें मार्जिन ले लेना है। ये हमने दो इंच मार्जिन लिया। अब हम नीचे की साइड कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर हमारी थी साढ़े तेरह इंच की, यानी कि साढ़े वो सत्ताईस इंच की हमारी कमर है पूरी। अब हम सत्ताईस इंच का चौथा भाग निकाल लेंगे यहाँ पे, तो बस यहाँ पे निशान लगा लेना है, ठीक है। जैसे आपको निकालना नहीं आता है तो क्या करिएगा, ऐसे इंची टेप लीजिए। ये है हमारा सत्ताईस इंच। अब हम इसका हाफ करेंगे तो साढ़े तेरह इंच आएगा इस तरह से। ये देखिए, ये देखिए अब ये साढ़े तेरह इंच आया। अब इसका हम हाफ कर लेंगे तो ये हमारा चौथा भाग निकल आएगा। बस ऐसे करता है और यहाँ पे हमें कमर का निशान लगा देना है। और इसके बाद दो इंच हमें यहाँ पे भी मार्जिन ले लेना है, नीचे की साइड भी। तो मार्जिन आप दो इंच ही लीजिएगा क्योंकि blouse में हमारी प्लेट पड़ती है तो फिर यहाँ पे हमारा कपड़ा कम नहीं होता है और थोड़ा सा हमारा कपड़ा सिलाई के बाद बचता है तो फिर ज़्यादा सही रहता है blouse में, ठीक है। तो दो इंच मार्जिन आपको ज़रूर लेना है। मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी है जिसमें लोग डेढ़ इंच बताते हैं, लेकिन आप दो इंच लीजिएगा, ठीक है। अब ये जो हमने सीने का नाप लगाया है और कमर का नाप लगाया है, यहाँ तक हमको लाइन मिला देनी है और इसके बाद मार्जिन वाली लाइन भी मिला लेनी है इस तरह से। अब ये हो गई हमारी फिटिंग वाली और मार्जिन वाली। तो इतना हमारा blouse कंप्लीट हो गया है। इसके बाद अब हम यहाँ पे बेल्ट के लिए निशान लगाएंगे। तो देखो अब हम बेल्ट के लिए निशान कैसे लगाएंगे, क्योंकि ये हमारा blouse बेल्ट वाला है तो बेल्ट वाला बनाना है। अब हम यहाँ से अपना इंची टेप रखेंगे, नापेंगे ये कितना है, साढ़े चार इंच है। तो ये हमारा हाफ इंच तो कटा कटिंग में चला गया है, इसलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, पाँच इंच पर निशान लगाएंगे, ठीक है। तो बस पाँच इंच पर हमको यहाँ पे गले से पाँच इंच नीचे की साइड निशान लगा लेना है। तो ये रहा हमारा पाँच इंच और ऐसे हमने निशान लगाया। अब हम क्या करेंगे, इधर साइड का कपड़ा नाप लेंगे कितना है। ये है हमारा साढ़े चार इंच और इधर देखें तो साढ़े चार इंच में हम इधर एक इंच कम कर देंगे तो साढ़े तीन इंच पर निशान लगाएंगे। अब ये निशान से यहाँ तक एक लाइन मिला देना है इस तरह से। ये हमने लाइन मिला दिया। अब हम क्या करेंगे, हाफ इंच ऊपर की साइड ऐसे बढ़ाएंगे और नीचे की साइड हाफ इंच ऐसे कम आएंगे, यानी कि यहाँ पे हमें ऐसे गोलाई करना है। ये हमारी बेल्ट की गोलाई होगी, ये हमारी कटिंग भी यहीं से होगी। ये जो हमने लाइन खींची है सिर्फ इसमें गोलाई करने के लिए, ठीक है।
तो अब आप सोच रहे होंगे कि ये हमने हाफ इंच बढ़ा दिया है, तो ये हमारा पाँच इंच पर था तो हाफ इंच हमने बढ़ाया तो ये हमारा बेल्ट कम हो जाएगा। तो आप ये भी तो देखिए, इधर साइड से हमारा सिलाई में चला जाएगा और ऊपर से सिलाई में चला जाएगा, तो यहाँ पे हमारा फिर बराबर हो जाएगा। तो इसलिए हमने यहाँ पे हाफ इंच ऊपर के साइड किया। जैसे मैं आपको बता रही हूँ, अगर आपका बत्तीस इंच का साइज़ है तो आप सेम ऐसे ही काटते चले जाइए, आपका blouse बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे शोल्डर डाउन करेंगे। तो शोल्डर हम गले की साइड से डाउन करेंगे, क्योंकि देखो यहाँ पे blouse की ले वो बैक पार्ट की लेंथ हमारी बहुत ज़्यादा है। अगर आपकी कम है तो फिर यहाँ पे आर्म होल साइड से डाउन कीजिएगा, अगर ज़्यादा है तो फिर गले की साइड से। तो ऐसे हाफ इंच पर निशान लगाया और इधर साइड को पूरा कपड़ा रहेगा, इधर हाफ इंच कट होगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे शोल्डर का बिल्कुल सेंटर लेंगे और नीचे की तरफ बस्ट पॉइंट का निशान लगाएंगे। तो ये हम नौ इंच पर निशान लगाएंगे। अब ये हमने नौ इंच पर निशान लगाया, इसी निशान से इधर साइड को एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो ये हम डेढ़ इंच ऐसे ये हमारे टक्स हैं, तो यहाँ से हमको डेढ़ इंच कम करना है, छोड़ना है और ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेनी है। एक हुक पट्टी की साइड, एक हमारी नीचे की साइड रहेगी, तो ये भी हमें डेढ़ इंच छोड़ते हुए टक्स का निशान लगाना है। तो देखो ये हमारा सिर्फ यहाँ तक रहेगा, नीचे तक बेल्ट की तरफ नहीं जाएगा, सिर्फ बेल्ट के ऊपर ही तक रहेगा। तो अब ये निशान लगाने के बाद एक निशान हम फिटिंग साइड लगाएंगे। तो इसी तरह से ये वाले निशान से ऐसे इंची टेप रखना है और इधर साइड भी डेढ़ इंच छोड़ना है और ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो ये हमारे तीन टक्स हो गए हैं। एक टक्स हम अपना आर्म होल साइड लगाएंगे, तो इधर साइड वाला जो टक्स लगाएंगे ये हम दो इंच छोड़ेंगे और बाकी के हमने डेढ़ डेढ़ इंच छोड़ा है यहाँ से, ठीक है। तो इस तरह से हमें अपने चारों टक्स कंप्लीट करने होते हैं। अब ये सारे निशान हमारे कंप्लीट हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे कट कर लेंगे। यहाँ पे हमारा गला गोल गला पे है, तो हम यहाँ पे पूरा गला यहाँ तक कट कर लेंगे बैक पार्ट का, फिर हम बाद में बढ़ा लेंगे। अभी हम बेल्ट नहीं कट करेंगे, ठीक है, सिर्फ इतना साइड से हमें कट करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने कट कर लिया है और इधर साइड से जो हमारा कपड़ा निकला है यहाँ से स्लीव्स आएगी और यहाँ से हम हुक पट्टी और आई पट्टी निकाल लेंगे। तो अब उसको साइड में रखते हैं। अब देखो यहाँ पे हमें क्या करना है, ये हमारा फ्रंट पार्ट जो है हमारा, उसको हम ऐसे खोल देंगे और जो अंदर की साइड हमारा बैक पार्ट है ना, इसको अब हम बाहर की साइड निकाल के रख देंगे। अब उसको रखने के बाद यहाँ पे हम इसको फिर से डबल फोल्ड में कर लेंगे। अब इधर साइड जो हमने हाफ इंच अंदर की साइड डाउन किया था, ये हमारा फ्रंट पार्ट में केवल कट होता है, तो इसे हम कट कर लेंगे और अपनी बेल्ट कट कर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने कट कर लिया है। कट करने के बाद अब हम इसको ऐसे ओपन करके रखेंगे और ऐसे ओपन करके रखने के बाद जैसे हमने इधर टक्स लगाया है, सेम टक्स हम इधर भी लगाएंगे। तो इन टक्स को हमको डार्क कर लेना है और दूसरे साइड छाप लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हल्के हल्के से हमारे इधर लग जाएंगे। अब बस हम इनको ऐसे डार्क कर लेंगे तो इससे क्या होगा, हमें दोबारा से इंची टेप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि हमें बार बार नाप लगाने की ज़रूरत पड़े। बस ऐसे हमें करना है। अब इतना करने के बाद यहाँ पे हम सेंटर से बिल्कुल कटिंग कर लेंगे। तो देखिए अब ये हमारे पूरे फ्रंट पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको रखते हैं साइड में और अपना ले लेते हैं बैक पार्ट। तो बैक पार्ट में हमको क्या करना है, गला बड़ा करना है। तो इसको हम उल्टे साइड को ऐसे फोल्ड करके रखेंगे। इस तरह से ये हमने रखा, बराबर से मिला के रखना है। अब इस तरह से रखने के बाद हम क्या करेंगे, बैक पार्ट का गला लेंगे। तो ये जो हमने blouse लिया हुआ है सेम इसी नाप का बनाना है। तो अब हम क्या करेंगे, इस बैक पार्ट का नाप ले लेंगे। तो पहले इसको अच्छे से बराबर से ऐसे रखना है। रखने के बाद शोल्डर के पास से अपना इंची टेप रखना है और इधर साइड देखना है। तो ये हमारा है गला आठ इंच का। तो हम अब क्या करेंगे, यहाँ पे साढ़े आठ इंच लेंगे तो तैयार हमारा आठ इंच हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ से आपको इंची टेप रखना है और साढ़े आठ इंच पर निशान लगा लेना है। जितनी भी आपको लेंथ रखनी है उसमें से हाफ इंच प्लस करना है। अब हम इधर साइड को एक लाइन खींच देंगे और यहाँ पे हाफ इंच पर निशान लगाएंगे, गोलाई कर लेंगे, बस इसको ऐसे ही कट कर देंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमारे गले की कटिंग कंप्लीट हो गई है। इसके बाद अब हम यहाँ पे अपने डॉट के निशान लगाएंगे। तो ये हम इधर से चार इंच लेंगे और ऊपर की साइड को भी चार इंच लेंगे। यहाँ पे हमें निशान लगा लेना है। तो ये हमारा निशान हो गया। सेम इसी तरह से इधर साइड भी करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमारे बैक पार्ट के दोनों डॉट भी कंप्लीट हो गए हैं। तो फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब हम यहाँ पे स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो पहले हम यहाँ पे उसकी हुक पट्टी और आई पट्टी की कटिंग कर लेते हैं। तो ये जो हमारा गला है, यहीं से हम पहले इधर साइड से जो गोलाई होती है ना, उसको हम ऐसे बराबर कर लेंगे। और बराबर करने के बाद इसके हम दो भाग कर देंगे बिल्कुल सेंटर से। तो ये हमारी एक हो जाएगी हुक पट्टी और एक हो जाएगी हमारी आई पट्टी। तो ये हो गई हमारी हुक पट्टी और आई पट्टी। अब हम स्लीव्स की कटिंग सीखेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, स्लीव्स कट करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से रखेंगे। इस तरह से अब रखने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम अपनी लेंथ लेंगे। तो देखो यहाँ पे हमको blouse के अकॉर्डिंग स्लीव्स कट करना है। तो यहाँ से हमको आस्तीन की नाप ले लेनी है पहले।
तो ये हमारा जो फ्रिल लगा है, इस फ्रिल को छोड़ के हमें स्लीव्स की नाप लेनी है। तो ये है हमारी साढ़े तीन इंच की स्लीव्स, ठीक है। तो हम यहाँ पे साढ़े तीन इंच की स्लीव्स बनाएंगे। तो यहाँ पे साढ़े तीन इंच की स्लीव्स बनाने से पहले देखो आगे की साइड हमको ये बॉर्डर लगाना है जो हमारा blouse से बचा हुआ है, निकला हुआ है। तो आगे की साइड हमें ये बॉर्डर वाली blouse है ना, तो बॉर्डर भी आगे की साइड लगाना है। तो यहाँ पे हमारा आगे की साइड फोल्ड होने में जाएगा नहीं, तो साढ़े तीन इंच की तैयार रखना है। तो हाफ इंच केवल प्लस रखेंगे, तो ये हमारी चार इंच पर कट होगी। देखो मैं आपको बता दूं, अगर आपका यहाँ पे बॉर्डर नहीं है, सिम, केवल सिंपल blouse है, वो सिंपल blouse है और सिंपल स्लीव्स कट करना है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आप डेढ़ इंच प्लस करके लोगे। तो यहाँ पे हम डेढ़ इंच प्लस करके लेंगे तो ये हमारा पाँच इंच पर आएगा। डेढ़ इंच कैसे लेंगे, एक इंच हमारा आगे की साइड ऐसे फोल्ड होने में चला जाएगा और इधर साइड से हाफ इंच हमारा आर्म होल के अंदर चला जाएगा, ठीक है। और अब जैसे मैं यहाँ पे बता रही हूँ कि आपको बॉर्डर लगाना है, तो बॉर्डर के लिए हम क्या करेंगे, हाफ इंच केवल प्लस करेंगे। तो हाफ इंच क्यों करेंगे, थोड़ा सा हमारा इधर साइड सिलाई में जाएगा और इधर साइड हाफ इंच हमारा आर्म होल में चला जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, पहले आगे की साइड देखो बराबर कपड़ा नहीं है तो इसको हम पहले बराबर कर लेते हैं। इस तरह से आपको इंची टेप रख, वो पटरी की सहायता से यहाँ पे आपको एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अब इसी लाइन से आपको इंची टेप रखना है और यहाँ पे हम चार इंच पर निशान लगाएंगे। तो आपको लेंथ कैसे लेनी है ये मैंने अच्छे से समझा दिया है। अब इसके बाद ये हमारा आर्म होल साइड जुड़ेगा जाके, तो ये हमको कितना लेना है इसकी लेंथ, तो जितना हमारा चेस्ट है, चेस्ट का चौथा भाग करेंगे। तो वहाँ पे मैंने आपको चौथा भाग आठ इंच पर blouse की कटिंग की थी, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, आठ इंच पर निशान लगाएंगे। तो जितना भी आपका चेस्ट है, चेस्ट का चौथा भाग करना है और यहाँ पे निशान लगा लेना है। अब ये निशान लगाने के बाद इधर साइड को एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, तो ये हमारा एक बॉक्स बन गया है। अब इसी बॉक्स के अंदर से हमारी स्लीव्स निकल के आएगी। तो देखो ये हमारा क्या हुआ, इधर जो आर्म होल साइड से जुड़ेगा जाके ना, तो इधर साइड से हमको क्या करना है, डेढ़ इंच ऐसे निशान लगाना है और डेढ़ इंच पर हमें अपनी आस्तीन को डाउन करना है। अब हमने जो निशान लगाया है यहाँ से यहाँ तक ऊपर तक एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। ये हमने लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब हम यहाँ पर ऐसे गोलाई कर लेंगे, इस आकार का शेप देंगे अपने blouse स्लीव्स में इस तरह से। ये हमने इस आकार का शेप दिया। अब इसके बाद आगे की साइड बॉटम का निशान लगाएंगे। तो ये हमारा बॉटम कितना है मैं आपको एक बार blouse से नाप के बता देती हूँ। तो हमें फ्रिल से नहीं लेना है क्योंकि हमारी लेंथ भी फ्रिल से नहीं है। तो ये हमारा है बॉटम साढ़े पाँच इंच। तो बस अब हम बॉटम साढ़े पाँच इंच ले लेंगे इस तरह से। ये हमने साढ़े पाँच इंच लिया। इसके बाद यहाँ पे हम डेढ़ इंच प्लस कर लेंगे मार्जिन के लिए। अब इस निशान से इधर साइड कोना मिला देंगे। ये हमने कोना मिलाया। इसके बाद यहाँ पे फिटिंग लगाएंगे। तो इधर साइड हमको एक इंच छोड़ना है और ये हमको फिटिंग वाला लगा लेना है। बस अब हम इसको ऐसे ही कट कर लेंगे पूरे को।
तो देखिए इस तरह से ये हमने अपनी आस्तीन की कटिंग कर ली है। अब इतना करने के बाद दोनों आस्तीन को ऐसे ओपन करके रखेंगे। तो देखो ये सीधा साइड है हमारा स्लीव्स का और ये उल्टा साइड है। इस तरह से रखना है पहली वाली आस्तीन। और अब जो दूसरी आस्तीन रखेंगे तो सीधा साइड नीचे की तरफ मिला के रखेंगे और उल्टा साइड ऊपर की तरफ। तो इस तरह से ये रखा। अब रखने के बाद यहाँ पे हम हाफ इंच अपनी आस्तीन डाउन करेंगे एक साइड से। ये हमारा सेंटर है स्लीव्स का और स्लीव्स का सेंटर लेने के बाद फिर उसका इस तरह से सेंटर पर हाफ इंच पर निशान लगाना है और यहाँ पे ऐसे ही गोलाई कर लेनी है और कटिंग कर लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ये हमारे आस्तीन की पूरी कटिंग कंप्लीट हो गई है। आगे की साइड हम इसमें बॉर्डर लगाएंगे। तो ये रहे हमारे बॉर्डर और ये रही स्लीव्स। तो इस तरह से स्लीव्स की कटिंग हमने पूरी कंप्लीट कर ली है। अब देखो ये जो हमारा स्लीव्स के बाद कपड़ा बचा हुआ है ना, तो अब हम इसको ऐसे ही बराबर से रखेंगे। इसको आगे की साइड इतना हम कट कर देंगे, ठीक है। अब कट करने के बाद ये जो आस्तीन के पास से हमारा ऑरेंज में कपड़ा बचा हुआ है इसको ऐसे ही ओपन करके रखना है। इस तरह से रखने के बाद अब हम यहाँ से अपनी पट्टी निकालेंगे वो blouse के पाइपिंग के लिए। तो इस तरह से और एक पट्टी निकालेंगे। देखो तो देखो ये कपड़ा हमारा इस तरह से तिरछा रखेंगे तो और एक में है, इस तरह से ये बढ़ रहा है ना। अगर आप सीधे सीधे कट करोगे तो यहाँ पे हमारा ज़्यादा कपड़ा नहीं बढ़ेगा, इसलिए हमको अपने पाइपिंग के लिए यहाँ पे और एक पट्टी चाहिए होती है। तो इस तरह से अपना वो पटरी रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पे हम ऐसे निशान लगा लेंगे, लाइन खींच लेंगे और बस यहाँ से कटिंग कर लेंगे। तो आपको जितनी पट्टी चाहिए इस तरह से बढ़ाते जाइए और कटिंग करते जाइए। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने चार पट्टियां कट कर ली है। बस इतनी ही पट्टियों में हमारी पाइपिंग कंप्लीट हो जाएगी। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने अपने blouse से नाप लेके blouse की कटिंग कैसे करते हैं ये हम लोगों ने सीख लिया है। I hope आपको भी समझ में आ गया होगा। जहाँ पे भी समझ में नहीं आया है आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आप लोगों को कमेंट में आंसर दे दूंगी या फिर अगले वीडियो में अच्छे से समझा दूंगी जहाँ पे जिस पॉइंट पे आपको समझ में नहीं आया है। तो वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।